अब आपने जैसे कहा कि कांग्रेस ने तय किया कि हम जो है काले कपड़े पहनकर आंदोलन करेंगे, उनके बारे में रोज़ खबर आती है कि आज बंद होंगे, नहीं होंगे, जेल जाएंगे, नहीं जाएंगे। अब ये अंगारक योग 27 जून से चल रहा है और 27 जून से आप देखेंगे देश में क्या हुआ, महाराष्ट्र की सरकार गिर गई और उल जलूल ऐसे काम हुए कि आज सुप्रीम कोर्ट भी कंफ्यूज्ड है कि शिंदे गुट ठीक है या उद्धव ठाकरे गुट ठीक है। रोज़ आप देखते होंगे जैसे सुप्रीम कोर्ट की बहस पढ़ेंगे तो लगेगा आज पलटा इधर गया, फिर पलटा इधर गया, फिर पलटा इधर गया। ये अंगारक योग की वजह से। विरोधी का सम्मान ही लोकतंत्र की पहली पहली शर्त है। आपको आपकी हालत ऐसी उत्तेजित कुत्ते की तरह है कि जो सोचता है भी बस होने वाला है, होने वाला है, होने वाला है, होता कुछ नहीं, अंत में जाके हाँफता हुआ जो है कोने में जाकर सो जाता है। और यही कारण है कि खबरें पढ़ना लोगों ने बंद कर दिया है।
जी जी बिल्कुल हो रहा है।
ये अंगारक योग में ये हुआ है कि आदमी ये खबर पढ़ते ही नहीं, कहते हैं खबर सच है झूठ है यही नहीं पता चल रहा।
दोस्तों आदाब अर्ज़ है, मैं अनीस अहमद खान Hind Voice से आपके साथ हूँ और मेरे साथ हैं Ravinder Kumar जी। अब हर हफ्ते हफ्ते में दो तीन दिन हमारे साथ रहते हैं, जो आप बड़ी अच्छी बातें बताते हैं, ज्योतिष की भी बताते हैं और दूसरी चीज़ें देश में क्या हालत चल रहे हैं उनके बारे में बताते हैं। रविंद्र जी, देश में तो बहुत कुछ ऐसा घट रहा है, आपने देखा है अभी एजिटेशन हुआ, कांग्रेस ने किया, इसके ऊपर महंगाई के ऊपर उसके एकदम से एक लांछने लगा दिया गया, क्योंकि चूँकि काले कपड़े पहन के की गया है और आज के दिन ही शिलान्यास हुआ था तो उसको भी धर्म की तरफ जोड़ दिया गया है। हर चीज़ को बड़ा गड़बड़ करके पेश किया जा रहा है, उसके बारे में क्या ये क्यों चल रहा है सारा कुछ?
देखिए, काले कपड़े पहनने की बात तो आपको मैं कह सकता हूँ कि अभी जो है माह मुहर्रम चल रहा है।
जी जी।
तो मुहर्रम में जैसे शिया और सुन्नी होते हैं तो उनमें एक वर्ग जो है लगातार काले कपड़े ही पहनता है और वो शोक व्यक्त करता है, शोकाकुल रहता है।
काले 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 कपड़े पहनता है
ये तो या तो जो लोग ये कह रहे हैं कि इन्होंने काले कपड़े पहन लिए, उन्हें नहीं पता कि इस्लाम में ये एक पुरानी परंपरा है कि इस महीने में काले कपड़े पहने जाते हैं और ये एक धार्मिक रिवाज है। दूसरी बात यह है कि काले कपड़े पहनकर हम जो है अपना रोष प्रकट करते हैं। जैसे पहले होता था काले झंडे दिखाएंगे, काले गुब्बारे उड़ाएंगे, काली जो है करतूतें जब दूसरे आदमी की हो जाती हैं तो उनको उजागर करने का ये प्रतीकात्मक तरीका है कि काली पतंगें उड़ा दी लोगों ने।
जी, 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 जी।
आपको याद होगा, पतंगें उड़ा देते हैं, गुब्बारे उड़ा देते हैं, अब उस पर सरकार रोक लगाती है।
जी, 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 जी।
आपने देखा होगा पाकिस्तान में जब लोग वहाँ की हुकूमत से नाराज़ थे तो उन्होंने क्या किया कि वो जियाउल हक के टाइम में कि जो कुत्ते होते थे उनके ऊपर जिया लिख देते थे और जिया लिख देते तो फ़ौज का काम हो जाता था कुत्तों को ढूंढ ढूंढ कर मारना।
जी।
और मारा भी उन्होंने उनको वहाँ पर।
जी जी।
तो प्रतीकात्मक तरीका यह है कि मुझे याद है कि जब इमरजेंसी के बाद पहली मीटिंग हुई जनता पार्टी की रामलीला मैदान में, जिसमें जयप्रकाश नारायण थे और विपक्ष के नेता थे, और उसी दिन बाबू जगजीवन राम जो है कांग्रेस छोड़कर उस जनता दल की रैली में आए थे और तब उन्होंने कांग्रेस जगजीवन राम बनाई थी।
जी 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 जी।
और आपको याद होगा कि उस मीटिंग में उन्होंने एक भाषण दिया था। उन्होंने कहा था कि आदमी के विरोध करने के अधिकार को आप नहीं छीन सकते, अगर आप उसके सारे अधिकारों को छीन लेंगे तब भी वो नाखूनों से और दांतों से विरोध करेगा। तो विरोध करना एक व्यक्ति का अधिकार है और ये लोकतंत्र में एक सर्वमान्य सिद्धांत है कि आप, लोकतंत्र का मतलब ही क्या है कि जब हाउस लगता है तो आप देखते हैं कि जो विपक्ष होता है उसको ब्रिटेन में क्या कहते हैं, कहते हैं हर मैजेस्टी अपोजिशन।
जी।
हर मैजेस्टी यानी रानी का प्रतिनिधि है ये विरोधी, और जो सत्ता में प्रधानमंत्री है वो भी रानी का प्रतिनिधि है, और सारे काम वहाँ रानी के नाम पे होते हैं। जैसे हिंदुस्तान में हर काम जो है भारतीय लोकतंत्र और भारत के राष्ट्रपति के नाम पर होते हैं। तो विरोधी का सम्मान ही लोकतंत्र की पहली पहली शर्त है कि अगर आप विरोधी का सम्मान नहीं करेंगे तो आज जो विरोधी है कल वो सत्ता में होगा, जो कल सत्ता में था वो आज विरोधी हो गया। यही तो होता है।
जी जी जी।
कुर्सियाँ तो बदलती रहती हैं, चेहरे बदलते रहते हैं, परंपरा और व्यवस्था एक ही रहती है। तो ऐसी हालत में विरोधियों का सम्मान करना लोकतंत्र की पहली शर्त है। लेकिन लोकतंत्र की ये शर्त क्यों भूल गए हम? अंगारक योग चल रहा है तो एक व्यक्ति के रूप में अंगारक योग क्या असर डालता है और समाज पे क्या डालता है? सामायिक ग्रह जो है वो भी डालते हैं। जैसे रूस में बोल्शेविक क्रांति हुई 1917 में, तो उस समय के ग्रह नक्षत्र देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि कौन से थे। उसी तरह आप जब ये देखेंगे कि पर्ल हार्बर पर अमेरिका में हमला किया तब भी अंगारक योग चल रहा था।
जी जी।
अगर पर्ल हार्बर पर जापान अमेरिका की हमला नहीं करता तो अमेरिका सेकेंड वर्ल्ड वॉर में शामिल नहीं होता। तो एक वो योग था। अब ये अंगारक योग 27 जून से चल रहा है और 27 जून से आप देखेंगे देश में क्या हुआ, महाराष्ट्र की सरकार गिर गई और उल जलूल ऐसे काम हुए कि आज सुप्रीम कोर्ट भी कंफ्यूज्ड है कि शिंदे गुट ठीक है या उद्धव ठाकरे गुट ठीक है। रोज आप देखते होंगे जैसे सुप्रीम कोर्ट की बहस पढ़ेंगे तो लगेगा आज पलटा इधर गया, फिर पलटा इधर गया, फिर पलटा इधर गया। ये अंगारक योग की वजह से, क्योंकि ये लोगों की बुद्धि हर लेता है, अनैतिक काम करवाता है, लोगों से ऐसी ऐसी बात करते हैं जिसे हम कहते हैं ना हिंदी के शब्दों में कि बिल्कुल नंगा हो जाना। ये व्यक्ति को नंगा करके समाज के सामने खड़ा कर देता है और सबको पता चल जाता है नंगा आदमी जो है आज के दिन में हम जो है नंगों के युग में रह रहे हैं। अब आपने जैसे कहा कि कांग्रेस ने तय किया कि हम जो है काले कपड़े पहनकर आंदोलन करेंगे, उनके बारे में रोज़ खबर आती है कि आज बंद होंगे, नहीं होंगे, जेल जाएंगे, नहीं जाएंगे, इस पर पूरी बहस होती रहती है। अल्टीमेटली रात को जब होने के बाद सुबह उठते हैं तो पता चला जी ऐसा कुछ नहीं हुआ जो हमने रात को सोचा था। तो ये अंगारक योग की वजह से है कि लगातार हम देखते हैं ईडी, सीबीआई, एनआईए लगातार छापे पे छापे मार रहे हैं। टीवी खोलो तो ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ छापा पड़ा, दूसरी ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ छापा पड़ा, तीसरी ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ छापा पड़ा।
हाँ हाँ, अखबार में।
अल्टीमेटली अगले दिन अखबार खोलेंगे पता लगेगा कुछ नहीं निकला।
तो आपको आपकी हालत ऐसी उत्तेजित कुत्ते की तरह है कि जो सोचता है भी बस होने वाला है, होने वाला है, होने वाला है, होता कुछ नहीं, अंत में जाके हाँफता हुआ जो है कोने में जाकर सो जाता है। ये अंगारक योग की वजह से हिंदुस्तान में आज के समय में हो रहा है और यही कारण है कि खबरें पढ़ना लोगों ने बंद कर दिया है।
जी जी बिल्कुल हो रहा है।
ये अंगारक योग में ये हुआ है कि आदमी ये खबर पढ़ते ही नहीं, कहते हैं खबर सच है झूठ है यही नहीं पता चल रहा, ये खबर किस बारे में है, क्यों है, नहीं है, पर वही नहीं पता चल रहा।
जी।
नींद लोगों की ख़राब कर दी है इसने। लोग लोग रात को उठ जाते हैं, फिर सोचते हैं कि क्या हो रहा है, फिर सो जाते हैं। यही हाल जो है मौसम का है कि बरसात होती है नहीं होती, होती है नहीं होती, लोग बड़े दुखी हैं। तो मैं जो बात आपको कहना चाहता हूँ, ये 45 दिन भारत के ही नहीं दुनिया के इतिहास के सबसे ख़राब दिन हैं और 27 जून से जो ये दिन शुरू हुए हैं ये 10 अगस्त तक चलेंगे। 10 अगस्त के बाद सबके जीवन में फिर पहले जैसी सामान्यता आ जाएगी, जीवन पहले रूटीन वाला हो जाएगा और हमें लगेगा कि ये हमने बुरे सपने देखे थे सैंतालीस दिन के, लेकिन इन सपनों से आपको एक ही सीख मिलती है कि बुरे समय में भी आपको कभी भी हताश नहीं होना, लड़ना है और अपने को ज़िंदा रखना है, देश को ज़िंदा रखना है, समाज को ज़िंदा रखना है। और आज़ादी का जश्न जो हम मनाने जा रहे हैं अभी पाँच सात दिन बाद, तो उसमें भी हमें ये सिद्ध करना है कि हम जिंदे हैं और एक जिंदा राष्ट्र हमेशा जो है भविष्य की ओर आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ हम लेते हैं विदा, अगले अंक में फिर हाजिर होंगे Ravinder Kumar जी के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त।